अभिनेत्री फरीदा जलाल, जिसको आपने देखा होगा माँ के रोल में, भाभी के रोल में, और बड़े करेक्टर अभिनय किया करती थी, लेकिन सबसे पहले यह हीरोइन थी। दोस्तों, दिलीप कुमार की वजह से इनका कैरियर तबाह हो गया था। अगर दिलीप कुमार की वजह से कैरियर तबाह नहीं होता तो आज के टाइम में हीरोइनों की लिस्ट में इनका नाम होता, टॉप की हीरोइनों की लिस्ट में। आखिर क्या हुआ था इनके जीवन में, यहाँ पर जानकारी लेंगे। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं सुदेश कुमार और फिल्मी कहानी चैनल में आपका स्वागत है। फरीदा जलाल, दिल्ली में 14 मार्च उन्नीस सौ उनचास को इनका जन्म हुआ, मगर वो पली और बड़ी मुंबई के अंदर थी। फिल्मों में यह कैसे आई, सबसे पहले ये यहाँ पर चर्चा कर लेते हैं, उसके बाद देखेंगे फिल्मों में आने का सफ़र इनका कैसा रहा। उनको बचपन से ही हीरोइन बनने का चस्का था दोस्तों, बड़ा शौक हुआ करता था। और जब वह 16 साल की थी तो यहाँ पर क्या होता है, एक घटना घटित होती है। जब वह 16 साल की थी तो 1965 साल चला हुआ था। 1965 में मुंबई में एक बड़ा टैलेंट हंट होने वाला था। टैलेंट हंट जहाँ पर कलाकारों को बुलाया जाता है, देश के अंदर कितने कलाकार हैं उनको सेलेक्ट किया जाता है। फिल्म फेयर और यूनाइटेड फिल्म प्रोड्यूसर देश में छिपे हुए अभिनय के हुनर को तलाशने वाले थे इस प्रोग्राम के जरिए। दोस्तों, उनमें थे Bimal Roy, B R Chopra, Nasir Hussain, GP Sippy और शक्ति सावंत जैसे दिग्गज डायरेक्टर और प्रोड्यूसर उसमें थे उस प्रोग्राम के अंदर। इन सबको जज बनाया गया था। फरीदा ने भी इस टैलेंट हंट में हिस्सा ले लिया और देश के हजारों युवक और युवतियां इस प्रतियोगिता का हिस्सा बने थे। दोस्तों, बहुत सारे लोग यहां पर आए थे, मगर फरीदा जलाल अपने हुनर से सबको पछाड़ते हुए लास्ट राउंड तक पहुंच जाती हैं। अब मुकाबला सबसे कड़ा हो गया था लास्ट राउंड में, क्योंकि दोस्तों उनको टक्कर देने के लिए राजेश खन्ना, विनोद मेहरा, सुभाष घई और धीरज कुमार जैसे लोग भी थे अंत-, अंतिम राउंड में। अब इनको टक्कर देनी थी तो आखिरी में दो नाम सामने आते हैं, एक तो राजेश खन्ना और फरीदा जलाल। दोनों ने ही प्रतियोगिता जीत ली थी। दोस्तों, जैसे ही ये दोनों प्रतियोगिता जीतते हैं तो पूरे उस जगह पर जीत की जश्न मनाया जाता है। और जीत का जश्न जैसे मन रहा था तो राजश्री प्रोडक्शन के ताराचंद बड़जात्या ने फरीदा को स्टेज के पीछे बुलाया और पीछे बुलाकर कहा कि मैं तकदीर फिल्म बना रहा हूं, क्या तुम उसमें काम करोगी? अब जब मानो फरीदा कहते जैसे भागी खुल गए हों। फरीदा ने तुरंत हामी भर ली। और फिर दोस्तों उसके बाद उन्नीस सौ सड़सठ में आई भारत भूषण की इस तकदीर फिल्म में अदाकारा ने बॉलीवुड में कदम रखा था। यहाँ से उनकी शुरुआत हुई थी। फिल्म के लिए फरीदा को बीच में ही अपनी पढ़ाई छोड़नी पड़ गई थी, क्योंकि 16 साल की थी, पढ़ाई लिखाई कर रही थी। अब उन्नीस सौ अड़सठ में बहारों की मंजिल एक फिल्म आती है, उसमें धर्मेंद्र मीना कुमारी अपोजिट में थे, उनके साथ ही फरीदा भी उस फिल्म में काम करती हैं।
अब आती है एक महल फ़िल्म। महल फ़िल्म में देवानंद और आशा पारेख थे और इसमें नर्स का किरदार यहाँ पर फरीदा जलाल ने निभाया था, जो कि बहुत ही सराहनीय था। उन्नीस सौ उनहत्तर में आराधना नाम की फ़िल्म आती है और इस फ़िल्म में फरीदा को राजेश खन्ना के अपोजिट रोल मिला था और इस फ़िल्म से फरीदा प्रसिद्ध हो जाती हैं, लोगों के दिलों में इनकी जगह बन जाती है। दोस्तों, एक पुरस्कार नाम की फ़िल्म आती है उसके बाद, जिसमें जॉय मुखर्जी के साथ हीरोइन का रोल फरीदा जलाल को मिलता है। अब यहाँ तक उनकी जर्नी अच्छे से चलती आ रही थी, कामयाबी के सूत्र में बंधती जा रही थी और न जाने कितनी ही ऊंचाइयों को छूती। फरीदा अब उस दौर की बड़ी बड़ी हीरोइनों को टक्कर देकर आगे निकल सकती थी दोस्तों, मगर उनकी एक गलती ने उनके कैरियर को ही खराब कर दिया। अब वह गलती क्या थी उसके बारे में भी जान लेते हैं। गोपी नाम की फ़िल्म बन रही थी और गोपी में एक्टर थे दिलीप कुमार। अब जो गोपी फ़िल्म बनाने वाले थे वह दिलीप कुमार की बहन का किरदार करने वाली कोई नई लड़की ढूंढ रहे थे। अब यहाँ पर वे बहुत सारी हीरोइनों के पास जाते हैं, लेकिन सभी हीरोइनें दिलीप कुमार की बहन बनने से मना कर देती हैं। और जैसे ही वह फरीदा के पास जाते हैं तो फरीदा सिर्फ़ इसलिए राजी हो जाती है कि उनको दिलीप कुमार के साथ काम करना पड़ेगा, काम करना होगा, उनकी चॉइस थी, तो वह दिलीप कुमार की बहन का रोल एक्सेप्ट कर लेती हैं। अब इनको हर हीरो की बहन का रोल मिलने लगते हैं दोस्तों इसके बाद, क्योंकि यह इनकी बहुत बड़ी गलती थी। हर हीरो इनके अंदर अब बहन देखने लगा था, ना कि मासूका या प्रेमिका। अब एक फिल्म आती है पारस, जिसमें संजीव कुमार की बहन बनी थी ये, और एक फिल्म आती है मजबूर, जिसमें अमिताभ बच्चन की बहन बनी थी, और अमर प्रेम, बॉबी, धर्मात्मा, शतरंज के खिलाड़ी जैसी कुछ फिल्में करने के बाद अब यह बॉलीवुड से दूर होने लगती है, क्योंकि इनको लग गया था कि अब इनको हीरोइन कोई बनाने वाला नहीं है। बहन के ऐसे रोल मिला करते थे इनको, तो यह परेशान हो चुकी थी। क्योंकि दोस्तों सब कुछ होते हुए भी इनका कैरियर तबाह हो चुका था। सुंदर थी, खूबसूरत थी, पढ़ी लिखी थी, अदाकारा अच्छी थी, लेकिन इनको रोल नहीं मिल रहे थे। अब उनको रोल मिलने बंद हो जाते हैं। इसके बाद इन्होंने शादी कर ली और फिल्मों से किनारा ही कर लिया। 1978 में अभिनेता तबरेज़ से इन्होंने शादी की और शादी करके बेंगलोर सेटल हो जाती हैं। इनका एक बेटा भी पैदा होता है, यासीन जलाल। अब दोस्तों 2003 आता है और 2003 में इनका तलाक हो जाता है इनके पति से। वैसे फरीदा ने कई सालों बाद बॉलीवुड की दूसरी पारी शुरू की थी, जैसे कि माँ का रोल करना, नानी का रोल करना, दादी का किरदार निभाना और कुछ टीवी सीरियल्स में भी यह काम करने लगी थी। और फिलहाल वो चौहत्तर साल की हो चुकी हैं और बेटे के साथ रहती हैं बेंगलोर में और बेंगलोर से मुंबई आती जाती रहती हैं। अगर वो दिलीप कुमार की बहन ना बनती और इस बहन बनने की गलती ना करती तो शायद आज मुख्य अभिनेत्रियों में उनका नाम लिया जाता। तो मैं तभी कहता हूं दोस्तों, जीवन के अंदर छोटा सा टर्निंग पॉइंट इंसान के पूरे जीवन को बदल देता है। यहाँ पर यह हीरोइन अगर दिलीप कुमार की बहन नहीं बनती तो आज ये बहुत बड़ी अभिनेत्रियों में इनका नाम आता, क्योंकि उस ज़माने में कुछ अलग ही सिस्टम हुआ करता था। कोई किसी की बहन बन गई तो उसको बहन की नज़र से ही देखा जाता था। आज के ज़माने में तो बहुत ही अलग है। तो यहाँ पर इस तरह से इनका कैरियर पूरा ख़राब हो गया, सिर्फ एक छोटे से गलत फैसले की वजह से, सिर्फ दिलीप कुमार साहब के साथ काम करने की ललक की वजह से। तो इनको आगे चलकर हीरोइन के रोल नहीं मिले, लेकिन बुढ़ापे में आकर के इन्होंने बहुत सारे सास के, मामी के, नानी के और माँ के ऐसे किरदार बहुत निभाए हैं। बेटा फिल्म के अंदर भी अनिल कपूर की माँ बनी है, बहुत सारी फिल्मों में शाहरुख खान की भी माँ बनी है कई फिल्मों में, तो अच्छे अच्छे रोल इन्होंने बाद में किए थे और आप लोग सभी जानते हैं। तो आपको हमारा यह प्रोग्राम कैसा लगता है आप कमेंट में लिखा ज़रूर करें, जिससे कि हमें और हिम्मत मिलती है और भी ऐसे बहुत सारे प्रोग्राम लेकर आपके समक्ष आ सकते हैं अगर आप हमें हिम्मत देते हैं तो। अगला प्रोग्राम बहुत जल्दी फिर से लेकर आऊँगा किसी दूसरे कलाकार के साथ। तब तक आप खुश रहें। जय हिंद, जय भारत।